Hello everyone, welcome back to my channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में। और आज इस tarot कार्ड के थ्रू हम जानने की कोशिश करेंगे आपके पार्टनर आपके लिए तड़प रहे हैं, क्या सोच रहे हैं, क्या उनके विचार हैं, कैसे आप दोनों मिलेंगे, कब तक आप लोग मिलेंगे या फिर आपका रिश्ता कब तक जुड़ेगा और उनकी क्या तकलीफें हैं, क्या मुसीबतें हैं, ये सब जानने की कोशिश करेंगे। दो डेक यहाँ पर यूज़ करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि आपके पार्टनर की क्या current feelings है, करंट एनर्जी और वो आपके लिए क्या सोच रहे हैं, उनकी भावनाएं क्या हैं, जानने की कोशिश करेंगे। तो प्लीज़ अपने पार्टनर का ज़रूर नाम लीजिए तीन से सात बार ताकि उनकी एनर्जी कनेक्ट हो सके। एंजल्स और यूनिवर्स मुझे प्लीज़ गाइड करें। एंजल्स और यूनिवर्स मुझे प्लीज़ गाइड करें, मुझे बताएं जो भी व्यूवर्स इस वक्त परेशान हैं उनके पार्टनर की current feelings. Angels please guide करें, यूनिवर्स प्लीज़ गाइड करें, आर्कएंजल माइकल प्लीज़ हेल्प करें। सबसे पहले जो कार्ड आया है वो है पेज ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी। और um, ऐसा लगता है ना जैसे कि ये पर्सन आपकी तरफ आना चाहते हैं, उनकी मूवमेंट मुझे दिखाई देती है कि आ, कहीं ना कहीं आपकी तरफ आने के बारे में सोच रहे हैं। अभी कमिटमेंट देंगे या फिर किस टाइप का रिश्ता रखना चाहते हैं ये भी आगे हम चेकआउट करने वाले हैं। यहाँ पर सिक्स ऑफ वॉन्ड्स, ऐसा लगता है कि आकर्षित है आपकी तरफ, यानी कि आपके साथ रिश्ता रखना चाहते हैं, कहीं ना कहीं आपके लिए लव वाली फीलिंग्स मुझे दिखाई देती है। आपके साथ कंप्लीशन चाहते हैं, ज़रूर ये आपके साथ रिश्ता हमेशा के लिए रखना चाहते हैं, जोड़ना चाहते हैं और कहीं ना कहीं आ, शादी वाला रिश्ता हो सकता है या फिर लाइफ पार्टनर वाला रिलेशनशिप, उस नज़रिए से वो सोच रहे हैं। ऐसा लगता है ना अभी तक ये पर्सन कंफ्यूज थे और कंफ्यूजन मतलब क्या मत, आ, मालूम है आपको, या कंफ्यूजन इसका मतलब यह है कि इनकी समझ में नहीं आ रहा था, इनको इनका दिमाग नहीं काम कर रहा था, ऐसा आप कह सकते हैं कि सादी भाषा में ही कह सकते हैं कि इनका विचार करने का जो तरीका था वो सही नहीं था। किसी के साथ झगड़ा हुआ है आपके पार्टनर का, ज़रूर हो सकता है कि फैमिली के साथ कोई झगड़ा हुआ है या दोस्तों के साथ किसी का, या जहाँ पर वो जॉब करते हैं, हो सकता है अगर ये पार्टनरशिप में कोई बिजनेस करते हैं तो वहाँ पर उनका झगड़ा हुआ है या फिर बहस हुई है, ऐसा मुझे लगता है। फिर पुरानी यादें अभी तक ये पर्सन याद कर रहे हैं, यानी आपके साथ बिताया हुआ वक्त याद कर रहे हैं। साथ ही साथ ऐसा लगता है मुझे यहाँ पर कि वो भूल नहीं पा रहे हैं आपके साथ बिताया हुआ वक्त, तो कहीं ना कहीं इसकी वजह से बेचैन है आपके पार्टनर। डिसीजन लेंगे ज़रूर या फिर ऑलरेडी ले चुके हैं, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं ना किंग ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी, इसका मतलब आपके बारे में सोच रहे हैं वो कहीं ना कहीं। अगर आपको लगता है कि क्या वो आपको याद करते हैं, क्या वो आपके बारे में सोचते हैं, तो ज़रूर आपके बारे में सोचते हैं।
सही वक्त आने पर आपके साथ रिश्ता जोड़कर एक नई फैमिली शुरू करने वाले हैं या फिर ये रिश्ता आगे बढ़ाना चाहते हैं, ऐसी भी एनर्जी यहाँ पर आई है। क्योंकि seven of pentacles, ten of pentacles, इसका मतलब यह है कि आ, इंतजार खत्म होकर एक नई शुरुआत दोनों करने वाले। Ace of pentacles, of course नई शुरुआत ही होगी, हंड्रेड परसेंट नई शुरुआत होगी। कहीं ना कहीं क्या है ना, आ, आपको मैं बताता हूँ डिटेल में थ्री ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी। चलिए क्लेरिफाई करते हैं इस कार्ड्स को। तो यहाँ पर ऐसा है ना, आपको मैं सीधी सीधी बातों में बता देता हूँ कि आपके पार्टनर ना आपसे दूर गए। हो सकता है कि थर्ड पार्टी थी आप दोनों के बीच और इसके वजह से दूरियाँ आप में थी कहीं ना कहीं, ये भी मुझे यहाँ पर लगता है। लेकिन क्या होता है ना, आपके जैसा और कोई दुनिया में इनको नहीं मिला है, ये मैं आपको साफ-साफ यहाँ पर कहना चाहता हूँ। मतलब इन्होंने कोशिश की है किस, किसी के साथ रिश्ता में रिश्ता जोड़ने की, किसी और के साथ इन्होंने ट्राई जरूर किया है, क्योंकि सेवन ऑफ कप्स की एनर्जी है जहाँ पर इनको समझ में आया ना कि आपके जैसा और कोई नहीं है, इसलिए ये पर्सन को आपकी याद आ रही है। इनका प्यार तो है, पहले से प्यार तो था, लेकिन बीच में ऐसा उनको लगा ना कि इस रिश्ते में कुछ नहीं हो रहा है, या फिर हो सकता है कि आपने उनको कहा होगा कि मेरे जैसे तुमको और कोई नहीं मिलेगा, ये भी बात हो सकती है, या मेरे जैसे प्यार तुमको कोई नहीं करेगा। तो वो जिद की वजह से ये पर्सन ने कहीं और जगह पर ट्राई किया है रिश्ता बनाने का, रिलेशनशिप बनाने का, किसी और के साथ अफेयर हो सकता है, रिश्ता हो सकता है, लेकिन इनकी समझ में अभी ये आया है कि आपके जैसा और कोई नहीं हो सकता, आप आप ही हो, आपके जैसा और कोई नहीं। भले इन्होंने इनके सामने ऑप्शंस बहुत हो सकते हैं, लेकिन आपके जैसा चाहने वाला इनको कभी इस जन्म में नहीं मिलेगा। यहाँ पर मुझे ये लगता है ना जैसे कि ये पर्सन बहुत कुछ ट्राई कर चुके हैं, बहुत कुछ सहन कर चुके हैं और वापसी करने वाले हैं आपकी तरफ, ऐसा मुझे लगता है। क्योंकि यहाँ पर न्यू बिगनिंग के कार्ड्स यहाँ पर आया है, जैसे कि एस ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी ये दर्शाती है जैसे कि आ, ये पर्सन आपकी तरफ आना चाहते हैं, नई शुरुआत करना चाहते हैं। यहाँ पर भी सेवन ऑफ पेंटिकल्स ये लगता है ना जैसे कि बहुत टाइम हो गया, आज सात सात की एनर्जी बहुत, तीन बार दो बार कार्ड्स यहाँ पर आए हैं सेवन नंबर्स के, तो सेवन सेवन की एनर्जी है और सिक्स की सिक्स की एनर्जी भी है, छः छः नंबर के दो कार्ड्स और सात सात नंबर के दो कार्ड्स। तो ऐसा मुझे लगता है कि दोनों का वीनस एक्टिवेट हो गया है और कहीं ना कहीं दोनों के दिल में फीलिंग्स एक दूसरे के लिए बढ़ गई हैं, जिसकी वजह से और ज्यादा देर नहीं करेंगे ये पार्टनर आपसे मिलने के लिए या फिर आपसे रिश्ता कायम करने के लिए। तो no contact सिचुएशन खत्म होने के चांसेस यहाँ पर मुझे स्ट्रांगली दिखाई देता है।
ये पर्सन ऐसा मुझे लगता है ना कि कहीं जैसे कि जॉब कर रहे हैं या बिजनेस कर रहे हैं तो टफ कंपटीशन में है ये पर्सन, ऐसा मुझे लगता है। कहीं ना कहीं ये पर्सन को किसी ने धोखा दिया है, चीट किया है, साथ ही साथ इनकी बहस हुई है या फिर ये जो मुकाम हासिल करना चाहते थे या जो पोजीशन हासिल करना चाहते थे या प्रमोशन चाहते थे वो किसी और को मिला है, ऐसा मुझे यहाँ पर नजर आता है, क्योंकि फाइव ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। तो इनकी हार मुझे दिखाई देती है। और इस रिश्ते में भी अगर ये आगे बढ़कर थर्ड पार्टी के साथ गए थे तो वहां पर भी ये पर्सन हार चुके हैं, ऐसा मुझे लगता है। थर्ड पार्टी ने इनको एक्सेप्ट नहीं किया है, ना ही आपके जैसा प्यार दिया है, तो कहीं ना कहीं उसकी वजह से ये पर्सन वापस जो सपना वो तोड़कर चले गए थे या जो वादा आपसे किया था लेकिन तोड़कर चले गए थे, वो फिर से वादा निभाना चाहते हैं। एक तरीके से अगर देखा जाए ना तो ये पर्सन ने पहले आपको उतना रिस्पेक्ट नहीं दिया, उतना इम्पोर्टेंस नहीं दिया, लेकिन जब इस पर्सन का वक्त अभी खराब होने लगा है ना तो आपकी याद आने लगी है, ऐसा मुझे लगता है। मतलब पहला जो ईगो एटीट्यूड या गुस्सा था इस पर्सन के दिल में आपके लिए, वो कहीं ना कहीं खत्म हो चुका है, खत्म करना पड़ा है इस पर्सन को, क्योंकि इनके पास और कोई आपके सिवा रास्ता दिखाई नहीं देता है मुझे। तो किसी भी तरीके से ये पर्सन ना आपके साथ पैचअप करना चाहते हैं, ऐसा मुझे ये फील होता है। थर्ड पार्टी को छोड़कर आपकी तरफ आने के बारे में भी यहाँ पर मुझे नजर आता है, जैसे कि थर्ड पार्टी हट रही है और आपके साथ एक न्यू बिगिनिंग ये पर्सन करना चाहते हैं। मतलब वो थोड़े टाइम के लिए आपसे दूर गए थे, आपसे दूर जाने के बाद अगर शादी की थी इस पर्सन ने, तो भी वो शादीशुदा जिंदगी में कहीं ना कहीं खुश नहीं है और आपकी तरफ वापस आना चाहते हैं, ऐसा भी मुझे यहाँ पर नजर आता है। पेज ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी यही कहती है ना, जैसे कि ये पर्सन धीरे-धीरे कदम आपकी तरफ बढ़ाना चाहते हैं और <clears throat> ऐसा लगता है ना कि नादानी में आकर इस पर्सन ने गलत फैसला लिया और गलत रास्ता चुना, आपको छोड़ने के बारे में सोचा, लेकिन कहीं ना कहीं वो फैसला गलत ही था, कहीं ना कहीं इस पर्सन की समझ में आ चुका है। यहाँ पर वो पर्सन जाने के बाद ना आप डिस्टर्ब रहे, आप डिप्रेशन में रहे, आप टेंशन में रहे, लेकिन आपको भरोसा था भगवान के ऊपर, यूनिवर्स के ऊपर। ये भी चीज़ें मुझे दिखाई देती है कि आपको वो विश्वास जो था ना यूनिवर्स के ऊपर, वो कायम था कि ये पर्सन आज नहीं तो कल मेरे प्यार को समझेंगे और वापस आएंगे, और ऐसा ही कुछ हो रहा है। आपका मैनिफेस्टेशन इतना स्ट्रांग है ना यहाँ पर कि वो पर्सन आपके बारे में सोचने पर मजबूर हो रहे हैं।
अगर ये पर्सन ने ऐसा कहा था कि ये रिश्ता टूट गया, लेकिन ये रिश्ता नहीं तोड़ सकते आपसे, ऐसा ही मुझे यहाँ पर फील होता है, क्योंकि ये पर्सन ना कहीं ना कहीं अकेलापन मुझे इनका दिखाई देता है, बहुत ज़्यादा ओवर स्ट्रेस्ड दिखाई देता है। हो सकता है और भी चीज़ें ये पर्सन फेस कर रहे हैं, जैसे कि और भी प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, करियर से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती हैं और आ, इनकी हेल्थ रिलेटेड भी कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो कहीं ना कहीं सभी सभी जगह से ये पर्सन फंसे हुए मुझे नजर आते हैं। तो धीरे धीरे ही सही ये पर्सन आपकी तरफ बढ़ते हुए मुझे नजर आते हैं और आपके साथ की इस पर्सन को ज़रूरत है। तो ऐसा मुझे यहाँ पर ये भी लगता है जैसे कि ना ये पर्सन ऑलरेडी शादीशुदा है और अपनी ज़िंदगी में खुश नहीं है, ऐसा बार बार मुझे यहाँ पर चैनल हो रहा है कि मैरिड पर्सन से आप डील कर रहे हैं। ये पर्सन ऑलरेडी मैरिड है और आप चाहते हैं ना कि वो मैरिड लाइफ में अगर खुश नहीं है तो आपके साथ रिश्ता रखे हमेशा के लिए, ऐसा आपकी सोच है, आपका इंतज़ार मुझे यहाँ पर दिखाई देता है। जहाँ पर आपको पता है या आपने आपके साथ इस पर्सन ने शेयर किया था कि मेरी शादी तो हो चुकी है लेकिन मैं शादीशुदा ज़िंदगी में खुश नहीं हूँ, फैमिली की वजह से मेरे को शादी करनी पड़ी है, ऐसी कुछ सिचुएशन यहाँ पर मुझे नज़र आती है। या फिर आप आप शादीशुदा हो सकते हैं और वो सिंगल हैं, ऐसा भी मुझे यहाँ पर कुछ एनर्जी महसूस हो रही है। लेकिन स्ट्रॉन्ग एनर्जी इस चीज़ की है ना कि वो आपके साथ नई शुरुआत करना चाहते हैं। तो एक महीने के अंदर ये हो सकता है, ऐसा भी मुझे यहाँ पर लगता है। अक्टूबर महीना फिर से 10 नंबर का कार्ड अक्टूबर महीने को दर्शाता है। तो अक्टूबर महीने की एनर्जी स्ट्रांगली यहाँ पर रिफ्लेक्ट हो रही है, बार बार कुछ कहने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर ना केतु किसी का खराब है या केतु की दशा चल रही है और मुझे यहाँ पर लगता है कोई बहुत ज़्यादा टेंशन में है, बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में है, कोई नींद की गोलियां लेता है और जैसे कि ना उसकी समझ में नहीं आता है, नेगेटिव थॉट्स। ऐसा नहीं है कि आप योगा नहीं करते, मेडिटेशन नहीं करते, पूजा पाठ नहीं करते, सब करते हैं, लेकिन जो नकारात्मक विचार है ना वो आपका पीछा नहीं छोड़ते, ऐसा मुझे लगता है। सात नंबर का कार्ड आया है जहाँ पर आ, आपकी दशा बहुत बुरी चल रही है, जो भी आप काम कर रहे हैं उसमें आपको जैसे कि प्रॉब्लम्स आ रही है, ऐसा मुझे लगता है। तो केतु की रेमेडी आपको ज़रूर करनी चाहिए, तभी ये सब प्रॉब्लम्स मुझे लगता है ठीक होंगी। यहाँ पर ऐसा भी लगता है ना बहुत से लोगों को धोखा मिला है आ, और ये पहली बार नहीं है, इसके पहले भी आपका रिश्ता रहा होगा जहाँ पर आपको पहले भी धोखा मिला था और इस पर्सन को आपने अच्छा खासा समझकर अपनाया और इस पर्सन ने भी आपको धोखा दिया है, ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है, क्योंकि सात नंबर के दो कार्ड्स आए हैं तो दो बार आपको धोखा मिला है, ऐसा मुझे यहाँ पर फील होता है।
लेकिन इस बार जो आपको धोखा मिला है ना, आपका यही कहना है कि आपको आगे अगर बढ़ना है तो इसी पर्सन के साथ, वरना आपको और किसी के साथ आ, फिर से धोखा नहीं खाना है। यही आपकी सोच मुझे यहाँ पर नजर आती है। हो सकता है कि आपका डिवोर्स हुआ है और कहीं ना कहीं इस पर्सन के साथ आप रिश्ते में आ गए हैं, रिलेशनशिप में आ गए हैं और अभी वो सेम सिचुएशन आपके साथ हो रही है। जैसे कि आप डिवोर्स इसलिए लिया था क्योंकि आपको उस पार्टनर के साथ परेशानी हो रही थी और सुख शांति के लिए इस पर्सन के साथ आपने रिश्ता जोड़ा है, लेकिन इस पर्सन का बिहेवियर भी सेम टाइप का आपको नजर आता है और आपको डर लगता है कि कहीं फिर से आपको धोखा ना मिले। ऐसी सिचुएशन भी यहाँ पर मुझे नजर आती है। तो और चेकआउट करेंगे इस डेक से कि आपके लिए क्या मैसेजेस है। तो पॉजिटिव रहकर उस इंसान को याद कीजिए, चाहे वो पर्सन मेल हो सकते हैं, फीमेल हो सकते हैं, दोनों के लिए रीडिंग है। तो प्लीज उनको याद कीजिए। यहाँ पर अपने आप गिरा है कार्ड जो कि तेरह नंबर का कार्ड है। तो हो सकता है कि जनवरी में बहुत से लोगों की ज़िंदगी में नई शुरुआत होते हुए मुझे नज़र आती है। अगर आपने डिवोर्स के लिए फाइल किया है तो आपको डिवोर्स मिलने वाला है और जनवरी में आप किसी के साथ नई शुरुआत करने वाले हैं, ऐसा मुझे लगता है। अपनी इमोशंस है यहाँ पर बहुत सारी और आप किसी के साथ शेयर नहीं कर सकते, ऐसा भी मुझे यहाँ पर लगता है कि आपकी फीलिंग्स हैं, लव वाली फीलिंग्स, और आप किसी के साथ रिश्ते में हैं और वो पर्सन अभी आपको नहीं, आपके कांटेक्ट में नहीं है और आप बहुत परेशान हो रहे हैं, लेकिन किसी को बता नहीं सकते कि आपका किसी के साथ रिलेशनशिप है, ऐसा भी मुझे यहाँ पर नजर आता है। और एक कार्ड यहाँ पर गिरा है एम्परर। तो ये पर्सन ना ईगो एटीट्यूड में आकर आपको छोड़कर चले गए हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर फील होता है। साथ ही साथ ऐसा मुझे लगता है ना जैसे कि आ, एक बुरा वक्त खत्म होकर एक नया वक्त आपकी जिंदगी में शुरू होते हुए नजर आता है। डेथ का कार्ड आया है तो कहीं ना कहीं इस पर्सन ने दुख दर्द आपको बहुत ज्यादा दिया है, लेकिन आपको आगे के बारे में, अपने फ्यूचर के बारे में जरूर सोचना चाहिए। अगर ये पर्सन का साथ आपकी तकदीर में लिखा हुआ है तो पर्सन किसी भी हाल में आपको नहीं छोड़ेंगे, ये आपको विश्वास रखना है। अगर भगवान ने इस पर्सन को आपकी तकदीर में लिखा है तो हंड्रेड परसेंट ये पार्टनर आपकी ज़िंदगी में लौटकर ज़रूर आएंगे। और कहीं ना कहीं ये कार्ड ये भी कहता है कि ये पर्सन आपसे दूर गए ना, उसके बाद बहुत सारी परेशानियों का सामना किया है इस पर्सन ने और इनको सबक भी मिला है, कर्मा फेस करना पड़ा है, बहुत कुछ बुरा हुआ है इस पर्सन की ज़िंदगी में।
कभी-कभी क्या होता है ना, हम किसी को धोखा देते हैं, लेकिन धोखा देना बहुत बड़ा पाप होता है। अगर आपसे रिश्ता निभाना नहीं होता तो आप साफ-साफ उस इंसान के मुंह पर कह दो कि मुझे ये रिश्ता मंजूर नहीं या फिर मैं नहीं निभाऊंगा। लेकिन किसी को, जैसे किसी का फ़ायदा उठाना या कुछ पैसों के लिए किसी से प्यार का नाटक करना, ये सब चीज़ें गलत है। और उस वक्त ऐसा ही होता है कि आपको कर्मा फेस करना ही पड़ता है। तो ऐसा ही मुझे यहाँ पर फील होता है जैसे कि ना इस पर्सन को बहुत बुरा कर्मा फेस करना पड़ा है। तो न्यू बिगनिंग तो ज़रूर होगी और हो सकता है ना कि तेरह दिन के अंदर बहुत से लोगों की ज़िंदगी में बदलाव आ रहा है, या फिर तेरह घंटे के अंदर हो सकता है, या फिर तेरह महीने के अंदर भी हो सकता है। तो ऐसा कार्ड ही है, क्योंकि मेजर अरकाना है तो पावरफुल एनर्जी है नई शुरुआत की। आपकी ज़िंदगी में नई शुरुआत हो रही है, हो सकता है उसी पार्टनर के साथ, हो सकता है किसी और के साथ जो आपके लिए बना है, हो सकता है कि अभी अभी तक आप सिंगल हैं और आपके रिश्ते जैसे कि रहे हैं किसी के साथ लेकिन ख़राब रहे हैं। हर बार आपको किसी ने धोखा दिया है, चीट किया है, लेकिन अभी मुझे लगता है कि वो इंसान आपकी ज़िंदगी में आएगा जो सच में आपसे मोहब्बत करेगा, सच में आपसे प्यार करेगा। तो बहुत पॉजिटिव कार्ड है डेथ का, जहां पर एक बुरा वक्त जो भी आपने सहन किया अपनी ज़िंदगी में वो ख़त्म होकर एक नई शुरुआत आप करने जा रहे हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है। तो तेरह नंबर को आपको ज़रूर क्लेम करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर एक बुरा वक्त ज़रूर ख़त्म होने वाला है, या जो भी परेशानियां आपकी ज़िंदगी में आपने फेस की है वो दोबारा आप नहीं फेस करेंगे, ऐसा मुझे यहाँ पर फील होता है। यहाँ पर आए queen of cups, Cancer, Pisces, Scorpio, कर्क राशि, मीन राशि, वृश्चिक राशि, और आपकी इमोशंस मुझे यहाँ पर नजर आती है। जैसे कि रिश्ते में आप बहुत कुछ देते हैं, प्यार देते हैं, मोहब्बत देते हैं, अपना सब कुछ मतलब उस पर्सन के ऊपर कुर्बान कर देते हैं, लेकिन उसके बदले में ना आपको प्यार भी नहीं मिलता है। कहीं ना कहीं वो अकेलापन हमेशा आपकी ज़िंदगी में रहा है, ऐसा मुझे फील होता है। आपने क्या चाहा है उस पर्सन से? सिर्फ जीवन भर का साथ आपको चाहिए या लाइफ पार्टनर, लाइफ जो भी आपकी लाइफ है उस पर्सन के साथ आप गुजारना चाहते हैं, सुख दुख में एक दूसरे के साथ रहना चाहते हैं, लेकिन वो भी सपना आपका हमेशा टूट जाता है। और यहाँ पर आपके पास सब कुछ है, ऐसा नहीं है ना कि आप फाइनेंशियली स्टेबल नहीं है, इंडिपेंडेंट नहीं है, ऐसा नहीं है। आपके पास सब है, सुख सुविधा सब है, लेकिन अकेलापन खत्म ही नहीं होता है। चाहे आप शादीशुदा हैं, चाहे आप सिंगल हैं, अकेलापन आपकी ज़िंदगी में है। प्यार की कमी मुझे यहाँ पर महसूस होती है।
तो कहीं ना कहीं वो अकेलापन भी मुझे दूर होता हुआ नजर आता है और कहीं ना कहीं अभी वो वक्त है आपकी ज़िंदगी में जहाँ पर जैसा आप चाहोगे वैसा ही होगा, ऐसा मुझे यहाँ पर नजर आता है। नेक्स्ट यहाँ पर एम्परर का कार्ड है। तो ये एम्परर का कार्ड ये दर्शाता है ना कि जिस भी पर्सन से आप डील कर रहे हैं अभी इस वक्त, जिस भी पर्सन को याद करके उनके बारे में जानना चाहते हैं current feelings क्या है, तो ऐसा लगता है वो पर्सन बहुत ज़्यादा ईगो एटीट्यूड में रहते होंगे। कहीं ना कहीं इनके नाक के ऊपर गुस्सा रहता है, छोटी-छोटी बातों को लेकर बहुत ज़्यादा आपके ऊपर गुस्सा निकालते हैं। हो सकता है कि अगर आप शादीशुदा हैं तो मारपीट करते हैं, इस टाइप के पर्सन हो सकते हैं। मतलब बहुत अच्छे हैं, पढ़े लिखे हैं, अच्छा काम वगैरह सब कुछ करते हैं, लेकिन इनका स्वभाव जो है ना वो छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा करना या फिर ज़िद्दी टाइप का हो सकता है। तो ये पर्सन ना जैसे कि एक परफेक्ट परफेक्ट हस्बैंड हो सकते हैं, लेकिन रोमांटिक लाइफ पार्टनर नहीं हो सकते। तो कहीं ना कहीं अगर आप चाहते हैं कि इस पर्सन से आ, कि दिन में ये आपको आ, 10 बार I love you बोले, तो ये इनसे नहीं होगा। ऐसा नहीं है कि आपसे प्यार नहीं करते, लेकिन अपनी चलाते हैं, अपने आ, जैसे कि दिल के मालिक हैं, अपने मन के मालिक हैं। इनका जब मन करेगा तो ये रोमांटिक हो जाएंगे, इनका मन जब करेगा तो ये आपको इग्नोर करेंगे। इस टाइप की सिचुएशन मुझे यहाँ पर आपकी ज़िंदगी में नज़र आती है स्ट्रांगली। और मुझे सच में आ, बहुत बुरा लगता है जब कोई ज़िंदगी में परेशान होता है, क्योंकि ज़िंदगी में खुश रहना बहुत ज़रूरी है और मुश्किल से आपको अगर खुशी मिलती है ना तो आ, ऐसा मुझे लगता है ना कि बहुत से लोग इस दुनिया में बहुत दुखी हैं, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स हो ही जाती है। और आजकल तो बहुत ज़्यादा रिश्ते टूटने लगे हैं, जो कि बहुत बुरा लगता है। मतलब ऐसा लगता है कभी-कभी ना कि सिंगल रहना ही अच्छा है, क्योंकि शादीशुदा ज़िंदगी में एक दूसरे को जब तक नहीं समझते तो रिश्ता जोड़कर भी क्या फ़ायदा। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं जैसे मैंने कहा ना कि इस पर्सन ने अगर आपको छोड़कर चले गए थे किसी और थर्ड पार्टी के वजह से, तो ये पर्सन बहुत परेशान है वहाँ पर और आपको याद कर रहे हैं आज इस वक्त, ऐसा मुझे यहाँ पर फील होता है। उनकी वाइब्रेशन थ्री ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी, एरीज, लियो, सैजिटेरियस, मेष राशि, सिंह राशि, धनु राशि आई है यहाँ पर। तो कहीं ना कहीं ये पर्सन ना वापस आपकी ज़िंदगी में एंट्री करेंगे, ये तो यहाँ पर कंफर्म हो गया है। और कहीं ना कहीं इनको लगता है कि अगर ये आपके पास आते हैं ना तो आपसे बेहतर इनको और कोई इस दुनिया में नहीं समझेगा। अगर ये अपनी ज़िंदगी में खुश रहना चाहते हैं तो आपके साथ ही रह सकते हैं। बाकी इनके पास अगर धन दौलत भी हो तो अभी इस पर्सन को नहीं चाहिए। सिर्फ प्यार की कमी मुझे यहाँ पर महसूस होती है इस पर्सन की ज़िंदगी में। तो कहीं ना कहीं ये पर्सन आपके बारे में धीरे-धीरे सीरियस हो रहे हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर फील होता है। तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। कुछ ही, जैसे मैंने कहा ना कि तीन महीने के अंदर आ, ये पर्सन और आपका रीयूनियन मुझे दिखाई देता है। बहुत से लोगों के लिए अक्टूबर महीना स्पेशल होगा, बहुत से लोगों के लिए जनवरी महीने में बदलाव आने वाला है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो सबकी एनर्जी आती है, तो थोड़े लोगों के लिए हो सकता है कि अक्टूबर में बहुत अच्छा वक्त आ जाए। थोड़े लोगों की ज़िंदगी में थर्ड पार्टी हो सकती है, थोड़े लोगों की ज़िंदगी में थर्ड पार्टी नहीं भी हो सकती है, फैमिली प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स यहाँ पर आ चुके हैं। अगर आप जानना चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी में क्या प्रॉब्लम्स हैं, कैसे आ, आप उसका आ, निवारण कर सकते हैं या फिर सॉल्यूशन उसका क्या है, तो Personal reading आपको बुक करना होगा। उसके लिए व्हाट्सएप पर मुझे मैसेज कीजिए। तो यहाँ पर ऐसा लगता है ना जैसे कि ये पार्टनर आपसे दूर जाकर पछतावा हो गया इस पर्सन को, कहीं ना कहीं इनको अपनी गलती का एहसास हो चुका है और कहीं ना कहीं मुझे ये भी लगता है कि ये पर्सन वापस आना चाहते हैं, ज़रूर वापस आना चाहते हैं। इनकी डायरेक्शन आपकी तरफ मुझे दिखाई देती है और कहीं ना कहीं आ, बहुत स्पीड में आ रहे हैं, क्योंकि सात नंबर का कार्ड आया है। पहले दो सात नंबर के कार्ड्स आए थे, तीसरा सात नंबर का कार्ड आया है, लेकिन ये बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है, चैरियट का कार्ड है। और ये पर्सन ऐसे हैं ना अभी इस वक्त आपके पार्टनर की फीलिंग्स कि ये किसी की सुनना नहीं चाहते, क्योंकि इन्होंने सुनकर देखा और लोगों की, लेकिन इनका कुछ फायदा नहीं हुआ, उल्टा इस पर्सन का नुकसान हुआ है। तो अभी इस पर्सन को अपनी दिल की सुननी है, अपनी दिल की करनी है और अपने दिल की सुनकर आगे बढ़ना है। और इनकी इनका दिल यही कहता है कि आप सही हो, आपकी तरफ ही इनको जाना चाहिए, चाहे ये किसी किसी भी टाइप का रिश्ता क्यों ना हो, वो आपका साथ नहीं छोड़ना चाहते। और थोड़े रिश्ते ना हम ना चाहकर भी जुड़ जाते हैं, अचानक से कोई हमारे ज़िंदगी में आ जाता है और हम सोचते हैं कि इतना लगाव उस पर्सन से क्यों, इतना प्यार अचानक उस पर्सन से क्यों, इसके पहले तो मैं खुश था या खुश थी, लेकिन ये पर्सन आने के बाद मेरे ज़िंदगी में बदलाव क्यों आया, या मुझे खुशी क्यों महसूस होती है ये पर्सन के होने से, और ना होने से मुझे टेंशन क्यों होता है। तो इस टाइप की फीलिंग्स मुझे यहाँ पर नज़र आती है ना कि इस पर्सन को लेकर आप बहुत ज़्यादा चिंतित हैं। भले ये पर्सन किसी भी स्वभाव के हैं, ईगो एटीट्यूड वाले हो सकते हैं, गुस्से वाले हो सकते हैं, लेकिन फिर भी आपका प्यार कम नहीं हो रहा है इस पर्सन को, और उसकी वजह से ये पर्सन आपकी तरफ आते हुए मुझे नजर आता है। क्योंकि प्यार में वो ताकत होती है ना जो इंसान को बदल बदल सकता है। किसी भी कैसा भी स्वभाव क्यों ना हो इस पर्सन का, कितने भी खड़ूस क्यों ना हो, कितने भी गुस्से वाले क्यों ना हो, आपका प्यार इस पर्सन को बदल रहा है, मजबूर कर रहा है इनके स्वभाव को बदलने के लिए। अगर ये बहुत एटीट्यूड ईगो वाले थे तो धीरे-धीरे उनका वो स्वभाव भी पॉजिटिव होते हुए मुझे नजर आता है। क्योंकि चैरियट कार्ड एक बहुत ही पॉजिटिव है, जहाँ पर इंसान क्या गलत क्या सही फैसला करने लगा है और जो उनको अच्छा लगता है वही करेगा और किसी की नहीं सुनेगा या नहीं सुनेगी, ऐसा मुझे यहाँ पर फील होता है।
तो यहाँ पर सभी बारह राशियां आई है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, मकर राशि, वृषभ राशि, कन्या राशि, साथ ही साथ जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन राशि, कुंभ राशि या फिर तुला राशि के पर्सन आप हो सकते हैं, आपके पार्टनर। ये बारह राशि में से एक राशि तो आपकी होगी ही होगी, चाहे वो मून साइन है, सन साइन है या फिर राइजिंग है। यहाँ पर मुझे लकी नंबर्स आज जो नजर आते हैं वह है दस नंबर, छः नंबर, आपकी बर्थडे डेट भी हो सकती है दस या छः। साथ ही साथ सात नंबर यहाँ पर मुझे लकी दिखाई देता है। छः छः को आपको ज़रूर क्लेम करना चाहिए, सात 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 को भी क्लेम करना चाहिए। आजकल सात नंबर रीडिंग में बहुत बार आता है, जो कि आ, मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं आपको आ, दिमाग का इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि केतु की एनर्जी है और केतु के पास दिमाग नहीं होता, तो आप कहीं ना कहीं गलत फैसला लेने वाले हैं या धोखा खाने वाले हैं, तो सोच समझकर आपको कदम उठाना चाहिए। ऐसा भी ये सात नंबर कहता है कि अभी तक आपको बहुत सारे धोखे मिले हैं, तो इस रिश्ते में अगर आप फिर से जुड़ना चाहते हैं उस इंसान के साथ, तो ध्यान रखिए कि फिर से आपको धोखा ना मिले, इस बात का ख्याल आपको रखना बहुत ज़रूरी है, तभी आप अपनी ज़िंदगी में खुश रह सकते हैं। तो आज के रीडिंग में इतना ही। Thank you all of you, thank you angels, thank you universe.